इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, BJP में शामिल हुए हैं RPN Singh. धर्मेंद्र प्रधान को धन्यवाद दिया RPN Singh ने, पीएम के काम की तारीफ हो रही है। ये बात RPN Singh ने आज BJP के दिल्ली कार्यालय पहुँचे थे, जहाँ उन्होंने BJP ज्वाइन कर ली। देर आए दुरुस्त आए, ये बात कही गई। यूपी हिंदुस्तान का दिल है, ये तमाम बड़ी बातें RPN Singh के द्वारा की गई। पाँच साल में डबल इंजन की सरकार ने बेहतर काम किया, यूपी में कानून व्यवस्था बेहतर हुई है। और सीधे रुख करते दिल्ली का, जहाँ से हमारे संवाददाता विकास चंद्रा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। विकास, आपसे जानना चाहूँगा, बट पडरौना की बात लगातार निकल कर आ रही है, RPN Singh ने अब BJP ज्वाइन कर लिया है, कितना बड़ा झटका कांग्रेस के लिए और पडरौना पर क्या कुछ देखने को मिल सकता है?
ये देखिए, निश्चित तौर पर कांग्रेस के लिए एक बड़ा झटका है।
जी।
RPN Singh तो ज्वाइन किए, साथ दो और नेताओं को भी वो लाए हैं। सबसे बड़ी बात है कि अब इसका फायदा BJP को कितना होगा कि कांग्रेस को झटका है, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है।
जी।
लगातार कांग्रेस के नेता कांग्रेस छोड़ करके दूसरे दलों का दामन थामते चले जा रहे हैं। उसकी बड़ी वजह मैं ये मानता हूँ कि उन लोगों को कभी कांग्रेस में अपना कोई भविष्य दिखाई नहीं देता है।
जी।
जब यहाँ ज्वाइनिंग हो रही थी तो धर्मेंद्र प्रधान जो ज्वाइन करा रहे थे, उन्होंने एक बड़ी बात कही। ज्योतिरादित्य सिंधिया भी उस मंच पे मौजूद थे कि 2004 में ही ज्योतिरादित्य सिंधिया को उन्होंने कहा था कि आप BJP में आइए, और बहुत पहले जब वो सांसद बन के आए थे तभी RPN Singh को कहा था कि आप आइए, एक अच्छा नेता गलत जगह पर है।
जी।
तो यानी कि BJP भी प्रयासरत थी या RPN Singh को लाने के लिए, क्योंकि अब उसके बाद जब परिस्थिति बदली, स्वामी प्रसाद मौर्य की पार्टी छोड़ BJP को छोड़कर जाने के बाद जो एक माहौल बना और एक संदेश देने की कोशिश की गई कि पूरा का पूरा कुर्मी समुदाय अब BJP के साथ नहीं है, तो BJP में बेचैनी भी थी कि कोई इस ऐसे चेहरे को ले आओ जिससे इसकी भरपाई की जा सके।
जी।
अगर भरपाई न भी हो पा रही हो तो कम से कम ये राजनीतिक संदेश जरूर जाए कि कुर्मी का एक बड़ा नेता उनके पास है और ऐसा नहीं है कि उस समाज ने साथ छोड़ दिया। लेकिन सवाल उठता है कि पडरौना, कुशीनगर, देवरिया और गोरखपुर के तमाम जगहों पे अब RPN Singh का BJP उपयोग कैसे करती है और ये कितना कारगर होते हैं, ये कितना सफल होते हैं अपनी बिरादरी का वोट ट्रांसफर कराने में, क्योंकि खुद ये पीछे अपना लोकसभा चुनाव हार चुके हैं RPN Singh.
जी। जी।
तो ऐसी परिस्थिति में BJP के लिए कितना ये फलदायी होंगे, कितना उपयोगी हैं वो होंगे, इसके लिए थोड़ा सा तो इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है कि कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है, क्योंकि प्रियंका गांधी लगातार उत्तर प्रदेश में पसीने बहा रही हैं कि किसी तरीके से कांग्रेस को उसको खोई हुई राजनीतिक जमीन मिल जाए। और ऐसे में RPN Singh जैसा नेता जो इनका एक चेहरा वहाँ पर हुआ करता था, एक दिग्गज नेता उनका कांग्रेस में जिसको अहम पद तमाम दिए गए, केंद्र में मंत्री रहा, झारखंड का प्रभारी मौजूदा वक्त में स्टार कैंपेनर की सूची जारी की गई, उसमें भी RPN Singh का नाम कांग्रेस ने शामिल किया। उस व्यक्ति ने कांग्रेस को छोड़ा और BJP के दामन को थोड़ी देर पहले थाम लिया, तो इससे कांग्रेस को तो बहुत बड़ा नुकसान है ये।
जी।